दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं UP Free Boring yojana या मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना के विषय में। आपको पता है कि उत्तर प्रदेश सरकार में लगातार नई नई स्कीम चलती रहती है। इसके तहत सरकार ने एक ऐसी स्कीम स्टार्ट की है जिसके तहत आप अपने खेतों में फ्री में बोरिंग करा सकते हैं। इसमें अलग अलग टाइप रखे गए, हम सभी के विश्लेषण करेंगे। साथ साथ आप कैसे इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं घर बैठे, उसका भी प्रोसीजर बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा जिससे सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएं और आपको अपने खेत में फ्री बोरिंग योजना के तहत नलकूप मिल सके। तो ये देखिए दोस्तों, मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑलरेडी हूँ, आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना मॉनिटरिंग सिस्टम। ये वेबसाइट दोस्तों कभी-कभी वर्क नहीं करती है, मैं इसका विशेष ध्यान रखें। तो मैं आज वीडियो बना रहा हूँ तो आज वर्क कर रही है, इसलिए मैं बना पा रहा हूँ। अगर आप मेरा कभी आगे वीडियो देख रहे हो, हो सकता है वेबसाइट वर्क ना कर रही हो तो वेबसाइट प्रॉब्लम्स होती है। अभी फिलहाल ये स्कीम चल रही है जब मैं आज वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ। तो पूरा डिटेल के लिए आप इस वेबसाइट पर जब विजिट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर अलग-अलग टाइप की लघु स्कीम्स वगैरह दी हैं। लघु सिंचाई विभाग का एक परिचय यहाँ दिया गया और भी आप पढ़ सकते हैं किस वजह से स्कीम ये स्टार्ट की गई, सूखा की बार बार पड़ने वाली विभीषिकाओं से निपटने हेतु उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तराधिकारी वगैरह डिटेल यहाँ पर दी आप देख सकते हैं। तो इस स्कीम के तहत चार से पांच टाइप के आप बोर करा सकते हैं। पहला उथले नलकूप का मतलब कि जो कम गहराई वाले नलकूप होंगे वो स्कीम है। मध्यम गहरे नलकूप के लिए आप बोर करा सकते हैं। गहरे नलकूप, ब्लास्ट कूप नलकूप, पंप सेट वाटर टैंक हौज नलकूप। तो काफी कैटेगरी दी है जहाँ पर उथले, मध्यम और गहरे, ये तीन मुख्य कैटेगरी है। इसके बाद और भी कैटेगरी है, पंप सेट, ब्लास्ट कूप वगैरह। इसके तहत आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे किस टाइप का आप बोर कराना चाहते हैं। और डिटेल अगर आप चाहते हैं तो किसी एक पर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आएंगे। जैसे कि गहरे नलकूप के लिए देखिए पूरा डिटेल यहाँ पर दिया है, ये एक अलग से वेबसाइट खुलेगा। और बोरिंग उथले नलकूप का अगर क्लिक करेंगे तो ये उसका डिटेल दिया है। जैसे कि बोरिंग योजना प्रदेश में लघु एवं सीमांत कृषकों के लिए उन्नीस सौ पचासी संचालित है संचालित है। विभाग की फ्लैगशिप योजना है। योजना अति दोहित क्रिटिकल विकास खंडों को छोड़कर प्रदेश के सभी जनपदों में लागू है। सामान्य जात के लघु एवं सीमांत कृषकों हेतु अनुदान, इसमें कितना अनुदान मिलता है दोस्तों आप देख सकते हैं डिटेल। इस योजना से सामान्य श्रेणी के लघु एवं सीमांत कृषकों हेतु बोरिंग पर अनुदान की अधिकतम राशि पाँच हजार से सात हजार है उथले के लिए दोस्तों, जो कम गहराई तक बोर किए जाते हैं। सामान्य लाभार्थियों के लिए जोत सीमा पॉइंट टू हेक्टेयर निर्धारित है। सामान्य श्रेणी के कृषकों को बोरिंग पर पंप सेट स्थापित करना अनिवार्य नहीं है, परंतु पंप सेट क्रय पर स्थापित करने पर लघु कृषकों को अधिकतम पैंतालीस सौ और सीमांत कृषकों को छह हजार रुपए का अनुदान मिलेगा। ये तो सामान्य जात के लिए हो गया। जो अनुसूचित जात के लिए इसमें अनुदान लगभग दस हजार रुपए से लेकर नौ हजार है। एच डी पी पाइप हेतु अनुदान, ये सारा डिटेल यहाँ पर दिया, आप बारी बारी से पढ़ लें जिसके लिए भी आप आवेदन करना चाहें। अगर मध्यम गहरे नलकूप की बात करें तो यहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी सारा डिटेल दिया है पूरा सब कुछ। अगर गहरे नलकूप कराना चाहते हैं तो उसके लिए भी अनुदान राशि वगैरह सारी यहाँ पर एक लाख रुपए तक का अनुदान अप्रॉक्स में यहाँ पर दिया जाता है। तो ये सारी डिटेल आप पढ़ लें, इसके बाद आवेदन करें। आवेदन करने के लिए आपको फिर से इसी वेबसाइट पर आना है। मैं आपको लाइव आवेदन करके दिखाता हूँ कैसे करना है। तो दोस्तों जब ये वेबसाइट पर आप होंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन करें का एक ऑप्शन आ रहा है और इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इसका आवेदन फॉर्म खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आवेदक जो भी होगा उसे अपना एक अकाउंट नंबर क्रिएट करना होगा, एक खाता यहाँ बनाना होगा इस वेबसाइट पर, जिसके लिए आपको आवेदक का नाम यहाँ एंटर करना है, उसकी आधार संख्या एंटर करनी है, उसका एक मोबाइल नंबर डालना है और ईमेल आईडी ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहें तो। इसके बाद एक पासवर्ड बना लेना है जो कि स्ट्रांग होना चाहिए, ऐसा पासवर्ड जो आप याद रख सकें। इसका इसके बाद उसकी जन्म तिथि डालनी है और एक कैप्चा डालकर खाता बनाए पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे देख सकते हैं account created successfully, if you want to apply right now then click fill form else go to home. तो आ, आप, आपका आवेदन फॉर्म सफलतापूर्वक हो चुका है, अब आपको फिल फॉर्म पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जब आपका वहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाता है, जैसे आप फिल फॉर्म पर क्लिक करते हैं तो आप पूरे डिटेल फॉर्म पर आ जाएंगे जहाँ पर आपको भरना है, जिसमें इसकी सबसे पहले आपको योजना का नाम सेलेक्ट करना होता है, किस प्रकार का आप बोर कराना चाहते हैं, जो कि मैंने आपको बताए थे उथले नलकूप, मध्यम, गहरे। अब इनमें अगर आप डिफरेंस चाहते हैं कि किस पे कि क्या डिफरेंस है उसका वीडियो क्रिएट करिएगा तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम बता देंगे कि इस ये सारे किस प्रकार के टाइप्स हैं नलकूप के। बट मुझे मध्यम नलकूप के लिए अप्लाई करना है तो मैं मध्यम गहरे नलकूप को सिलेक्ट करूंगा। इसके बाद आपका नाम ऑलरेडी आप पहले फिल कर चुके हैं, अब आपको यहाँ पर अपने पिता का नाम भरना होगा। इसके बाद अपनी जाति भरनी होगी, सामान्य, अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति किससे आप आते हैं। इसके बाद आपको अपना यहाँ लिंक सेलेक्ट करना होगा और आपका adhar card नंबर ऑलरेडी यहाँ पर भरा है, मोबाइल नंबर भी भरा है, डेट ऑफ बर्थ भी भरी है। मैंने ये डिटेल हाइड कर रखी है दोस्तों। इसके बाद राशन कार्ड परिवार आईडी, अगर आप राशन कार्ड नंबर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद अपना पता पूरा डालना है, जिला सेलेक्ट करना है और राज्य का नाम सेलेक्ट करना है। दोस्तों नीचे जब आएंगे तो आपको नलकूप स्थल का विवरण, जहां पर आप नलकूप लगवाना चाहते हैं उसका डिटेल भरना है, उस जिले का नाम आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, तहसील का नाम सिलेक्ट कर लेना है, ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लेना है और ग्राम पंचायत का नाम सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद राजस्व ग्राम का नाम सिलेक्ट कर लेना है। राजस्व का मतलब दोस्तों क्या होता है, एक ग्राम पंचायत होती है और उसमें मजरे जो होते हैं वो। इसका बाद न्याय पंचायत यहाँ ऑप्शनल है और पूर्वा मजरा भी ऑप्शनल है, ये आप ना भी डालें तो काम चलेगा। बस अब आपका खसरा संख्या बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से चीजें शुरू होती हैं। दोस्तों जिस खेत में आप या जिस जगह आप नलकूप लगवाना चाहते हैं, जहां पर आप बोर कराना चाहते हैं, उस जगह की आपके पास खतौनी होनी चाहिए। इसके बाद वहां से आप खसरा संख्या खतौनी में लिखी रहती वो यहाँ एंटर करना है।
और खसरा या खतौनी की आपको प्रतिलिपि, उसकी जो फोटो होगी उसको स्कैन करके 200 केबी में अप्रॉक्स पीडीएफ, जेपीजी और जेपीजी में आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं। 200 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए खतौनी का स्कैन कॉपी। इसका बाद लाभार्थी का फोटो यहाँ पर आपको अपलोड करना है जो कि 100 केबी का होना चाहिए। आधार की भी फोटो यहाँ पर अपलोड करना है, 200 केबी से ज़्यादा ना हो। और हस्ताक्षर कर कर आपको एक ब्लैंक पेज पर, व्हाइट पेपर पर करके उसे स्कैन करके रखना है। तो इन सभी चीज़ों को आपको यहाँ अपलोड करना पड़ेगा, खतौनी, लाभार्थी का फोटो, adhar card और हस्ताक्षर। इसके बाद बैंक का विवरण देना है जिसमें आपको अनुदान आएगा, उसको बहुत ही ध्यानपूर्वक दें। तो ये सारी बैंक यहाँ पर ऑथराइज्ड हैं, इन बैंक में अगर आपका खाता है तो आप देख सकते हैं। इनमें से आपका जिसमें भी खाता हो उस बैंक को आप सिलेक्ट करें, आईएफएससी कोड डालें, बैंक के खाता संख्या डालें और पासबुक का यहाँ फोटो कॉपी आपको अपलोड करना पड़ेगा। पासबुक का जो फ्रंट का फोटो होता है पहले पेज का। अब बैंक की डिटेल भरने के बाद अन्य विवरण आपको यहाँ भरना होगा, जैसे कि सिंचाई हेतु उपलब्ध कुल भूमि स्वयं की। अब दोस्तों सपोज that आपके पास 10 बीघे जमीन है तो उसको यहाँ खुद की जमीन भरने को बोल रहा है, स्वयं इसी लिखा है और हेक्टेयर में भरना है, उसको कन्वर्ट करके भरना होगा। और सिंचाई हेतु उपलब्ध भू कुल भूमि अन्य की। अब जैसे आपके पास 10 बीघे है जहाँ पर आप ट्यूबवेल लगाएंगे उसके आसपास जमीन होगी तो वो कितनी है वो यहाँ पर भरनी है अन्य लोगों की। किसान की श्रेणी भरनी है, लघु कृषक है, सीमांत कृषक है, अन्य है, छोटा किसान है, मध्यम किसान है। इसके बाद बोरिंग से जल निकासी की प्रस्तावित व्यवस्था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बोरिंग से जल निकासित होगी उसके लिए सोलर सबमर्सिबल पंप सेट या विद्युत, आपको ये बताना होगा कि यहाँ पर सरकार बोर कराकर आपको दे रही है ना कि कनेक्शन वगैरह कराकर, तो आप कैसे जल उसका निकालेंगे, कैसे उसे चालू करेंगे, सोलर पंप लगवाना चाहते हैं या विद्युत से चालू करना चाहते हैं, तो वो आपको सिलेक्ट करना होगा। मध्यम गहरे नलकूप पर अन्य संसाधन हेतु इच्छुक हैं, अगर आप और भी जो संसाधन मिलते हैं सरकार की तरफ से, क्या आप इच्छुक हैं, जैसे कि एचडीपी पाइप की जल वितरण प्रणाली की स्थापना अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप उसे nineteen M M three point five inches या एक सौ दस एम एम फोर इंचेस किसका आप कराना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। इसका सर्वेक्षण कार्य हेतु डीडी चालान विवरण, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर आपको पहले दोस्तों पंद्रह हजार रुपए का एक डीडी बनवाना होता है आवेदन करने से पहले। और ये डीडी कहाँ से बनेगा, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट का जल विभाग है, जो आपके ब्लॉक स्तर पर सिंचाई केंद्र बना हुआ, वहां पर जाना होगा और वहां से अधिकारी से मिलना होगा। इसके बाद वहां पर जो डीडी बनेगा, एक चालान बनेगा पंद्रह पंद्रह सौ रुपए का, सॉरी पंद्रह हजार मैंने बोला है दोस्तों। तो ये चालान जो पंद्रह सौ रुपए का आपको भरना होगा पहले एडवांस में, तो वहां से आपको एक चालान नंबर मिल जाएगा, चालान का दिनांक मिल जाएगा। इसके बाद उस चालान की कॉपी भी यहाँ अपलोड करनी होगी।
अब ये कैसे करवाएंगे, इसके लिए आपने ब्लॉक स्तर पर जाइए और वहां पर जो सिंचाई विभाग के अधिकारी हैं उनसे कांटेक्ट करिएगा। उनसे बोलिएगा कि मुझे सर मद-, अ, फ्री बोरिंग स्कीम में आवेदन करना चाहता हूं, तो जो उसका डीडी है मध्यम नलकूप का पंद्रह सौ रुपए का जो कट है वो कैसे बनवाना, तो वो आपको प्रोसेस बता देंगे। इसके बाद बैंक में आपको डिपॉजिट कर देने होंगे पैसे, जो भी बैंक अटैच होगा वो आपको अधिकारी ही बता पाएगा। इसके बाद एक चालान जो मिलता है उसमें जो सारी डिटेल लिखी रहती है, चालान नंबर, चालान, अ, दिनांक और चालान कॉपी, वो सारी यहाँ अपलोड कर देनी है। अब ये उद्घोषणा की बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देख सकते हैं, चयन करें उद्घोषणा। मेरे द्वारा उत्तर प्रदेश, अ, भूगर्भ जल संसाधन एवं विनियमन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के, अ, प्रावधान के अंतर्गत बोरिंग्स कराकर पंजीकरण भूगर्भ जल के पोर्टल पर दिस पर किया जाएगा। तो ये आप सारे एक एक चीजें पढ़ें पहले, सारे टर्म्स एंड कंडीशन, इसके बाद इनको एग्री या डिसएग्री कर सकते हैं। अगर आप हैं तो एग्री करें या डिसएग्री करें। इसके बाद मैं उद्यान विभाग कृषि विभाग द्वारा संचालित सूक्ष्म सिंचाई पद्धति, इस हेतु मैंने कृषि विभाग के पोर्टल पर पंजीयन कर लिया है। अगर आपने पंजीयन कर लिया है तो यहाँ क्लिक रहने दें और आपको यहाँ पर संख्या भरनी होगी। अगर पंजीयन नहीं किया है तो इसको अनटिक कर दें। ऐसे मैं कृषि विभाग द्वारा संचालित प्रधानमंत्री कुसुम योजना से सौर ऊर्जा संचालित पंप स्थापित करना चाहता हूं, इसे हेतु मैंने कृषि विभाग के पोर्टल पर आवेदन पंजीकरण किया है। अगर आपने जो दोस्तों एक प्रधानमंत्री कुसुम योजना चलती है वहां पर भी फ्री में बोरिंग सिस्टम किया जाता है, वहां पर सरकार सब देती है। अगर आपने उस पर आवेदन किया है तो आप यस रहने दें और उसकी आवेदन संख्या भरनी होगी, नहीं तो आप इसे हटा सकते हैं। तो ये सारे टर्म्स एंड कंडीशन आपको प्रॉपर तरीके से पढ़ लेने और उसको एग्री या डिसएग्री करना है। इसके बाद जो आप डॉक्यूमेंट अपडेट करेंगे, जो अपलोड करेंगे, जैसे कि खसरा का कॉपी, तो वो वहां पर दिखेगा जब आप अपलोड करेंगे। और इसके बैंक पासबुक भी यहाँ पर दिखेगा और आवेदक ने जो अपने फोटो आपने डाला होगा वो यहाँ दिखेगा और हस्ताक्षर दिखेंगे और डीडी का जो चालान आप बनवा के लाए उसका भी कॉपी यहाँ अपलोड करेंगे वो दिखेगा। आधार की कॉपी भी यहाँ पर दिखेगी। इसके बाद फाइनल सब करने के बाद आपको दोनों टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ने के बाद एग्री करना है और सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक करते ही दोस्तों आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद आप इस फॉर्म का प्रिंट आउट जरूर निकाल लें। उसके बाद जितने भी दस्तावेज लगाए सभी का फोटो कॉपी लगाकर आपको अपने ब्लॉक या जिले स्तर पर जो सिंचाई विभाग होता है वहां पर जाकर सबमिट करना होता है। जब आप सबमिट करेंगे वहां पर पता भी लिख कर आता है कि इस पते पर जाकर आप सबमिट करें, क्योंकि मुझे सबमिट नहीं करना है, मुझे अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ आपको वीडियो के माध्यम से बनाना मेरा उद्देश्य था, आपको जानकारी देना उद्देश्य था, तो इस वजह से मैं फाइनल सबमिट नहीं कर रहा हूँ। तो ये कर जरूर लें आप, इसका प्रिंट आउट लेकर इसे सबमिट जरूर करना होगा। इसके बाद विभाग के द्वारा आपको सूचना दी जाएगी अगर आपका फॉर्म एक्सेप्ट होता है या रिजेक्ट होता है। करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो या जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको उत्तर प्रदेश के द्वारा फ्री बोरिंग स्कीम के तहत आवेदन करने में किसी प्रकार की समस्या आ रही तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, हम आपको जरूर हेल्प करेंगे। क्या आप डायरेक्ट दोस्तों जो वेबसाइट है सरकार की, यहाँ पर जाकर आप डायरेक्ट सारी चीज़ें पता कर सकते हैं। मैं इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये वेबसाइट कभी-कभी चलना बंद हो जाती है, मैं फिर से बताना चाहूँगा, तो आप घबराएं नहीं, आप ट्राई करें। मैं अर्ली, अर्ली मॉर्निंग दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट किया हूँ आवेदन करना, तो वेबसाइट चल रही। मैंने इसके पहले दोपहर में इस प्रयास किया था करने का, तब नहीं चल रहा था, तो इसका विशेष ध्यान रखिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर करें, कोई डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching.